असलाम अलेकुम डियर फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल इफ़सेलाउन कैसे हैं आप सब उमीद करती हैं उसब खैरियत से और खुश होंगे देपर्पोस अफ माई चैनल इस तो लिग ब्यूटिफुली और हाल्दी विद इफ़सेलाउन सो माई देट फ्रेंड्स आज की वीडियो में आपको स्कृब करने का तरिका कार बताऊंगी कि सेट्फ प्रॉब कैसे कर सकते हैं कितने मिनट आपको स्कृब करना चाहिए और किपनी दफा आपको स्रब करना चाहिए तो आपने इस वीडियो को एंद तक देखना है सबसे पहले हम यहां पर पालमर का यूज कर रही हूं मैं आपको किसी वीडियो के अंदर यह बता दूंगी कि मैंने यह स्क्रब क्यों दूस करती हूं और इसके क्या बैनेफिट्स है इंशाला रिव्यू उसका जल्दी करूंगी आपने इस क्रब जो है वो अपने हाथ पे ल और नेट के ओपर यहापने इसको अपलाई करना यी इस तरह से जो ह्यारख को फेस और नेक के ओपर अपलाई करें So my dear friends, आपने face के उपर scrub को लगा दिया, इसके बाद shower लेके, पानी रोज बाटर जो भी आप यूज करना जाते हैं, इसको आपने face के उपर या hands के उपर आप लेने, इस तरह से करके, आपने neck से जो हो इसको scrub करना है, soft hand से, finger tip से आपने उपर की तरफ जो हो इसको neck को करना है, neck से आपने start लेना है, यह देखिए, neck से आप इसको उपर की तरफ करेंगे, उसके बाद fingers, finger की tips लेनी हैं आपने और जएदा तर आपने यह three fingers use करनी है, इस तरीके से आपने इसको जो हो करना है, उसके बाद आप अपर lips पे आएंगे, और upper lips पे बहुत सौफ हैंड से आपन करेगा, आपकी skin को glow देगा, और आपको scrub जो है, वो तकरीबन week में एक बार use करना चाहिए, it depends on your skin, अगर आपकी skin बहुत sensitive है, तो 15 days में एक दफ़ा यूज़ कर लीजिए, और अगर आपकी skin जाला sensitive नहीं है, नॉर्मल है, तो आप हर week भी इसको यूज़ कर सकते हैं, तो scrub जो है, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, फुल बड़ी पर ही scrub बहुत जरूरी है, लेकिन फेस के उपर तो बहुत ही ज़्यादा important है, तो आप देखें के बहुत ज़्यादा soft hands के साथ जो है, वो मैं scrub को पूरे face के उपर, आप steps भी देख सकते हैं किस तरीके से कर रही है, इस तरीके से यह वाली finger से बहुत slowly जो है वो नोस के उपर करना है, और scrub की timing आपकी 2-3 मिनट्स होनी चाहिए, इस से जाना scrub आपने अपने face के उपर नहीं करना है, दो से 3 मिनट तक आपने करना है, और अगर आपके बहुत अच्छी और healthy है, तो आप 4-5 मिनट्स भी कर सकते और बहुत जादा sensitive skin होने की सूरत में आप इसको जो है वो एक से 2 मिनट्स ही करेंगे लेकिन scrub के लिए आपको fingers जो है वो अपनी बहुत जड़ा soft रखनी है, pressure आपने कहीं पर भी face पे नहीं देना है, मैं उमीद करती हूँ कि आप लोगों को इस चीज की समझ आ गई होगी, कि scrub जो है वो खुद से किस तरीके से करते हैं और वीक में कितनी दफा इसको करना चाहिए, तो मैंने जितना ड़ा ही scrub करना था अपनी skim के according मैं 2-3 मिनट तक इसको कर चुकी हूँ, scrub जो आप कर लेंगे तो आपने cotton लेनी है, cotton के उपर ये shower की मदब से आपने light सा shower करना है, अगर आपके पस cotton नहीं है तो आप sponge का इस्तमाल भी कर सकते हैं, shower करने के बाद आपने इसको इस तरीके से देखें, बिल्कुल नरूमी से आपने इसको साफ करना है, इस तरह से आपने इसको साफ करना है, ये रिखिए, ये सारा scrub जो है वो साफ हो गया, अब आपके सामने ह मेरी स्कीन, ये देखिए, नेक्स से भी आपने इस तरीके से इसको अच्छे तरीके से रिमूव करना है, अब आपके स्कीन मेरे सामने है, और हाँ लेडीज आपको प्राबलम होती है कि जी फिल्टर यूज के आप देव सकते हैं, इस वीडियो के अंदर कहीं पर भी कोई विल्टर यूज नहीं है, आपको सामने ही है, बिफोर भी और आप्टर भी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो काईड़ी लाइक, शेर और फॉलो लाजमी कीजिए, स्क्रब के बात बहतर ही होता है कि आप अपना फेस लाजमी रोश कीजिए, क्योंकि इसमें थोड़े से जरात होते हैं, जो आपके फेस पे रह जाते हैं, मजीब इस तरह की वीडियो इस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बैल ऐकम दबाईए, ताकि आपको मेरी हर वीडियो बग्ट पर मिलती रहे, थैंक्स फूर वाचिंग, अपना बहुत क्य रखिएगा, दौाओं में याद रखिएगा, अल्ला हाफिज